स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए video में। तो दोस्तों एक बार फिर defence detective वाले आलोक सर का video लेके आया हूँ। तो ये जियो पॉलिटिक्स की video है और जो इंडिया ने एक सबमरीन डिप्लॉय की है इंडोनेशिया में, तो उसी के बारे में आलोक सर बात करने वाले हैं। तो इसका इम्पोर्टेंस क्या है और हम ये क्यों कर रहे हैं वो आलोक सर समझाने वाले हैं इस video में। और जो हमारे जो संबंध है इंडोनेशिया, फिलीपींस जैसे छोटे-छोटे देशों से, वो हम क्यों आगे बढ़ाना चाहते हैं वो भी आलोक सर समझाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
नमस्कार दोस्तों, defence detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आलोक।
हम्म, नमस्कार आलोक सर। <clears throat>
तो आज जो खबर मैं आपको बताने वाला हूं वो खबर सुनकर आपको लगेगा कि China के खिलाफ भारत ने ये कितना बड़ा कदम उठाया है। बड़ा कदम इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है।
ऐसा क्या किया?
जो भारत ने कदम उठाया है, जो भारत ने किया है, वो इतिहास में पहली बार हुआ है।
हम्म,
एक भारतीय सबमरीन वहां पहुंची जहां पर वो आज से पहले कभी नहीं पहुंची थी।
अच्छा, ये हाँ,
उस जगह पर पहुंची जहां से चीन का संबंध बहुत ज्यादा है, उसको उस रास्ते की बहुत जरूरत है।
China के पास।
और इतिहास में ऐसा क्यों किया पहली बार भारत ने, इसकी भी एनालिसिस मैं करने वाला हूं। और इस कदम को उठाकर भारत ने चीन को क्लियर संदेश दिया है कि अगर तुम मेरे खिलाफ साजिशें रच रहे हो, अगर तुम मेरे खिलाफ क्या कहते हैं उसको, अपना जाल बिछा रहे हो, तो इंडिया भी पीछे नहीं है, वो वहां तक जाल पहुंचाएगा अपना जहां तुम सोच भी नहीं सकते हो।
चलिए तो। हम्म, तो हम भी हाँ
तो चलिए आज के इस video में इसी बात की एनालिसिस करते हैं।
बिल्कुल।
तो indian navy की तरफ से ये जो काम किया गया है, तो बेसिकली वो सरकार की तरफ से कहा गया हुआ, तो indian navy ने किया है।
हाँ
तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो टाइम्स ऑफ इंडिया की ये खबर है, इस खबर को जरा देखिए।
हाँ, अपने आप तो नहीं करिए।
इसकी हेडिंग पड़ी है, in a first Indian submarine INS Sindhu Kesari docks in Indonesia amid South China Sea conflict.
वाह। hmm,
इस हेडलाइन को पढ़ने के बाद आपको क्या समझ में आया?
इंडोनेशिया में,
इस हेडलाइन को पढ़ने के बाद यह बात पता चल रही है कि इतिहास में पहली बार भारत ने अपनी सबमरीन की डिप्लॉयमेंट इंडोनेशिया में की है।
इंडोनेशिया।
भारत की सबमरीन, indian navy की सबमरीन इंडोनेशिया पहुंची है, आप समझिए।
हम्म,
और यह तब हुआ है जब साउथ चाइना सी में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है।
क्या बात है,
और इंडोनेशिया कौन है, यह हमें नहीं भूलना चाहिए कि इंडोनेशिया चीन का दुश्मन है, चीन की उससे पटती नहीं है।
कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। हम्म,
ये उन बहुत सारे आसपास के देशों में शामिल है इंडोनेशिया, जिस पर चीन अपनी दादागिरी दिखाता है और ये लोग चीन से बहुत परेशान हैं।
इसलिए हमारा दोस्त हो सकता है। हम्म।
आगे इसका क्या इंपॉर्टेंस है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन इसकी जरा डिटेल में दे देता हूं।
छोटा देश है ना।
इंडोनेशिया में जहां पर ये सबमरीन पहुंची है वो जकार्ता भेजी गई है सबमरीन, और ये जो सिंधु केसरी सबमरीन है ये 3000 टन की डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, मतलब ये कन्वेंशनल सबमरीन है और इसे सुंदा स्ट्रेट के जरिए पास कराया गया है।
ओके। ओ वाह। हम्म।
अब ये सुंदा स्ट्रेट क्या है इसके बारे में भी आपको बताऊंगा और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है इंडिया के लिए और China के लिए, ये भी मैं आपको बताऊंगा।
ट्रेड। हम्म।
लेकिन उससे पहले आईएनएस सिंधु केसरी जो है उसके बारे में थोड़ा सा और मैं आपको जानकारी दे दूं कि ये सिंधु घोष क्लास की सबमरीन है।
हाँ।
अगर रशियन ओरिजिन का है तो ये किलो क्लास की सबमरीन है और ये बहुत पहले रशिया से ली गई थी और हालांकि 2018 में हजारों करोड़ रुपए खर्च करके इसको अपग्रेड भी किया गया है।
हम्म। पुरानी है।
जो चार सिंधु घोष क्लास के सबमरीन्स हैं उनको अपग्रेड भी किया गया है और ये भारतीय indian navy के जो सबमरीन फ्लीट है उनका हिस्सा है।
हाँ।
हालांकि हम ये जानते हैं कि जो इंडियन सबमरीन फ्लीट है वो China के फ्लीट के आगे नंबर्स के हिसाब से कहीं नहीं ठहरती, लेकिन जितनी है अभी उतनी काफी है और उसमें लगातार इजाफे किए जा रहे हैं और इंडियन वॉरशिप लगातार इंडोनेशिया जाते रहे हैं, ये भी हम बात जानते हैं।
हाँ। टेक्नोलॉजी। हम्म।
लेकिन सबमरीन पहली बार गई है और ये पहली लॉन्ग रेंज डिप्लॉयमेंट है किसी भी सबमरीन की, उसकी ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज की और उसके रीच की, कि जो देश से इतनी दूर अंडर वाटर जो कॉम्बैट आर्म है indian navy की, वो पहुंच गई है इंडोनेशिया उस सुंदा स्ट्रेट को पार करके, जो चीन के लिए बहुत ज्यादा अहमियत रखता है।
सबमरीन नहीं गई। क्या बात। पहली बार गई।
अच्छा, अब मैं थोड़ा सा इसका ना बैकग्राउंड बताना चाहूंगा कि बेसिकली हुआ क्या कि मैंने इसे ऑफेंसिव एक्ट क्यों कहा है,
अब सूझेगी उनकी। हाँ। हम्म।
इंडिया की तरफ से जो ये भेजी गई है सबमरीन, इसे ऑफेंसिव एक्ट क्यों कहा गया है। दरअसल अभी कुछ दिनों पहले एएनआई पर आ, आ, हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर साहब, आ, उनका एक पॉडकास्ट हुआ।
हम्म। जयशंकर जी। हम्म।
उस पॉडकास्ट में बहुत सारी बातें हुई, तो जाहिर सी बात है कि China को लेकर भी बातें हुई हैं। तो China को लेकर जो बात हुई उस पर जयशंकर साहब ने कहा, बेसिकली सवाल पूछा गया कि जी विपक्ष आरोप लगाता है कि भारत सरकार चीन के मामले में डिफेंसिव रहती है और चीन के कुछ कर लेने के बाद ही कदम उठाती है।
ऑफ कोर्स। हम्म।
तो इसके जवाब में विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब ने कहा, जो उनका बयान है मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं, कि नहीं बिल्कुल ऐसा नहीं है, हमें यह समझना होगा कि वो हमसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, इसका मतलब यह है कि हमें ऐसे में क्या करना चाहिए।
हाँ। वो तो सही है।
एक छोटी इकोनॉमी होते हुए क्या हम आगे बढ़कर अपने से बड़ी इकोनॉमी से लड़ाई कर लें। यहां सवाल रिएक्टिव होने यानी बाद में कदम उठाने का नहीं है, यह सवाल कॉमन सेंस के इस्तेमाल करने का है।
समझदारी की बात। हम्म।
बिल्कुल।
अच्छा, अब ये बयान है, इस पर विपक्ष टूट पड़ा कि जी तो बड़े दब्बू टाइप के विदेश मंत्री हैं, ये तो जी डरते हैं और डरपोक हैं और ये है और वो है।
<laughs>
किसी ने कह दिया कि जी ये तो अब तक के सबसे खराब विदेश मंत्री हैं। लेकिन ये बोलने से पहले मुझे लगता है कि लोगों को ये सोचना चाहिए कि जयशंकर साहब ने ऐसा बयान क्यों दिया।
उनके काम ही ये है।
ये बयान इसलिए उन्होंने दिया कि वो इस देश के विदेश मंत्री हैं और विदेश मंत्रालय जो है वो डिप्लोमेटिक तरीके से काम करता है, ऑफेंसिव तरीके से काम नहीं करता।
सोच ही नहीं सकते। हम्म।
वो डिप्लोमेसी का चैनल है जो विदेश मंत्रालय को रन करना होता है, और कोई भी डिप्लोमेटिकली बात जो होगी वो डिप्लोमेसी के गाइडलाइंस के तहत की जाएगी।
यप। हाँ, पाकिस्तान तो है नहीं।
विदेश मंत्री प्रोवोकिंग बयान नहीं दे सकते कि हम लड़ाई छेड़ देंगे और हम ये कर देंगे और ये देंगे वो देंगे, नहीं, उनको वो बयान देना है जो दोनों तरफ से डिप्लोमेटिकली करेक्ट हो।
हाँ।
ये बयान उन्होंने दिया है और उनको उनका ये बयान बिल्कुल नहीं है, बड़ी खिंचाई की गई भाई उनकी, social media पर भी ट्रोल किया गया, लेकिन किसी ने समझने की कोशिश नहीं की कि उन्होंने ये बयान दिया क्यों, क्योंकि उन्हें डिप्लोमेटिकली ही बयान देना है।
यप।
और हालांकि हालांकि उन्होंने ये बताया, और ये वैलिड पॉइंट है, ये पॉइंट वैलिड है, ये बात चीन भी जानता है, लेकिन वो बड़ी इकॉनमी होने के बावजूद वो पंगे नहीं ले सकता अभी, क्योंकि उसको भी वही डर है कि इंडिया छोड़ेगा नहीं।
हाँ। बिल्कुल। social media का तो काम ही ये है। हम्म, जानता है।
अब ये डिप्लोमेसी की तो बात हो गई, लेकिन जो भारत सरकार की तरफ से किया गया है इंडोनेशिया में, जो ये सबमरीन भेजी गई है इतनी लॉन्ग रेंज पर पहली बार इतिहास में, वो तो कुछ और कहानी कहती है।
हम्म।
वो कहती है कि वो China की आंखों में आंखें डालकर कहा जा रहा है कि देखो तुमने उधर वो कदम उठाया है जिबूती पर, तुमने कदम उठाया है ग्वादर पर, तुमने कदम उठाया और भी कई जगहों पर, तुमने कदम उठाया है हम्बनटोटा पर, तो हम भी तो कदम उठा रहे हैं।
मैसेज दे रही है। हम्म। हाँ, श्रीलंका।
बिल्कुल मिरर डिप्लॉयमेंट है, एकदम जैसा चीन कर रहा है वैसा ही भारत की तरफ से किया जा रहा है। ये बात बहुत समझनी जरूरी है कि जो सुंदा स्ट्रेट का नाम लिया गया है वो क्यों जरूरी है। अब मैं जरा आपको मैप पर लेकर आता हूं। मैप पर मैं आपको ये आसानी से समझा पाऊंगा कि क्यों इतनी अहमियत है उस स्ट्रेट से अपनी सबमरीन को लेकर जाने का। मैं आपको समझाता हूं। देखिए, जब आप मैप को गौर से देखेंगे तो अगर China को इंडियन ओशियन में आना होता है तो वो कौन सा रास्ता अख्तियार करता है?
की की वजह से है क्या? हम्म हम्म। हाँ।
अमूमन जो आ, सबसे इजी रास्ता है वो है मलक्का स्ट्रेट वाला, जो ये आ, मलेशिया और सिंगापुर के बीच से होके गुजरता है।
मलक्का स्ट्रेट।
मलक्का स्ट्रेट हम सब जानते हैं कि मलक्का स्ट्रेट से रास्ता जाता है और वहां से शिप्स आ सकते हैं, जा सकते हैं। ज्यादा चिंता की बात यह नहीं है क्योंकि ठीक इसके सामने हम अंडमान निकोबार आइलैंड्स पे मौजूद हैं, हमारा वहां पे नेवल बेस है, हमारा वहां पे बहुत बड़ी डिप्लॉयमेंट है, फोर्सेस हैं, तो हम वहां से इसको काउंटर बहुत इजीली कर सकते हैं मलक्का स्ट्रेट से होते हुए, क्योंकि वो बिल्कुल सामने है और बिना इंडिया की नजरों में आए बिना आप वहां से गुजर नहीं सकते।
हम्म। अंडमान निकोबार है। हाँ, इसे काउंटर कर सकते हैं।
अब जो ये काम China अगर करेगा बिना इंडिया की नजरों से आ, मतलब आए बिना जाने का, वो काम होगा सुंदा स्ट्रेट के तहत।
हाँ वो भी है। सुन हाँ।
सुंदा स्ट्रेट जो है, अब आप मैप में देखेंगे तो सुंदा स्ट्रेट जो है वो नीचे है, वो इंडोनेशिया मतलब जहां पे मलक्का स्ट्रेट से उससे बहुत नीचे, हजारों किलोमीटर नीचे है, और वो आ, इंडोनेशिया के उसमें आता है।
अंडमान निकोबार ऊपर है। हम्म
अब ये वाली जो जगह है, तो यहां से अगर निकलना हो तो यहां पर इंडिया की मौजूदगी पहले नहीं थी, मतलब इंडियन फोर्सेस की बात कर रहा हूं, indian navy की बात कर रहा हूं।
हम्म। इंडोनेशिया में हो गई अब।
लेकिन इंडिया ने अपने सबमरीन को भेजकर यह दर्शा दिया कि वहां भी उसकी पहुंच है, वहां पर सबमरीन मौजूद है, और अगर भविष्य में जरूरत पड़ेगी तो ये वहां पर और भी शिप्स वहां पे जा सकते हैं।
क्या बात है।
ऐसा क्यों है? इंडोनेशिया के साथ हमारा एक पैक्ट भी हुआ है, उसके बारे में भी बताऊंगा आपको। लेकिन अब इस मैप को देखने से आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि ये सबमरीन वहां पर तक पहुंचाना क्यों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और क्यों चीन को ये क्लियर संदेश है, क्यों चीन की ये टेंशन बढ़ाने वाली बात है।
पहले से ही कदम ले रहे हैं। हम्म।
क्योंकि जाहिर है कि इसी रास्ते के जरिए चीन का 70% से 80% जो कारोबार होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, वो इसी रास्ते से होता है।
वो वहीं से होता है।
और यहां पर indian navy की मौजूदगी ये बताती है, China को सीधा संदेश देती है कि आप हमारी निगहबानी में हो।
हाँ। पसीने छोड़ देगी उनके।
ऐसा नहीं है कि आप उधर अगर कुछ सेटिंग कर रहे हो हमारे खिलाफ तो हम इधर चुपचाप बैठे हैं।
हम्म।
क्लियर, बिल्कुल कट टू कट मामला। तो अब आपको, मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि इंडिया ने ये सबमरीन वहां पे क्यों भेजी है।
इकोनॉमिकली आपको स्ट्रेन कर देंगे। चौक पॉइंट है।
अब मैं आता हूं कि इंडोनेशिया ही क्यों। तो देखिए, साल 2018 में जब पीएम मोदी गए थे वहां पर इंडोनेशिया, तो वहां पर हमारा डिफेंस एक अग्रीमेंट हुआ और उस अग्रीमेंट के तहत हमने बहुत सारी डील्स की।
हाँ। हम्म।
उसमें यह भी था कि एक दूसरे के यहाँ एक दूसरे के जहाज, एक दूसरे के शिप, ये सारी चीजें, तो डिफेंस कॉपरेशन वाली चीज होती है वो होगी। और उसी का नतीजा है कि अब हमारी सबमरीन वहां पर मौजूद है, जिसे चीन की एक तरह से गर्दन कह सकते हैं।
हाँ। जबरदस्त।
वो दोनों जो है उसी गर्दन का पार्ट है, तो गर्दन पर मौजूद है चीन के।
हाँ। यप।
आप सोचिए कि कारोबार पर अगर ना करेगी लड़ाई हो, जंग हो, लेकिन अगर जंग होता है तो भाई सप्लाई, रीसप्लाई, बाकी चीजें, कारोबार, ये सब वहां से कट ऑफ किया जा सकता है सुंदा स्ट्रेट से और मलक्का स्ट्रेट पे, क्योंकि वहां पे हमारे अंडमान निकोबार पे ऑलरेडी हम मौजूद हैं।
सब बंद हो जाएगा।
तो ये बहुत बड़ा कदम था और बहुत बड़ा संदेश था।
इकोनॉमिकली हम नुकसान कर सकते हैं।
अच्छा देखिए, ये सिर्फ यही नहीं हो रहा है, चीन को उसी की भाषा में जवाब देने का काम बहुत टाइम से चल रहा है। आस, आसियान जो कंट्रीज हैं उनसे हमारे बहुत अच्छे रिलेशन बन रहे हैं। आप अगर मैप को देखेंगे तो आप देखिए, मलेशिया से हमारे अच्छे रिलेशन बन रहे हैं, सिंगापुर से हमारे बड़े अच्छे रिलेशन हैं, वियतनाम से हमारे बड़े अच्छे रिलेशन हैं, इंडोनेशिया से हो ही गए हैं।
हाँ।
तो ये जो है इधर म्यांमार से हैं ही, थाईलैंड से हैं ही।
स्ट्रेटजी है ये।
तो कुल जमा जो China का रास्ता है, उस रास्ते के आसपास आने वाली हर वो कंट्री जिसका China से पंगा चल रहा है, जिस पर China अपनी दादागिरी दिखा रहा है, उससे हमारे संबंध अच्छे होते जा रहे हैं और डिफेंस कॉपरेशन बढ़ रही है, सबसे बड़ी बात।
सबसे पंगा लेते हैं ना।
अच्छा, अब आपको मैं एक और बहुत अच्छी खबर देता हूं कि ये जो कदम उठाया गया ना, जो सबमरीन पहुंची है, उसकी टाइमिंग बड़ी जबरदस्त है, बड़ी जबरदस्त टाइमिंग है।
हम्म हम्म,
आप लोगों को याद होगा कि हमने 375 मिलियन डॉलर्स की डील की है फिलीपींस के साथ, जो कि एक और China का मुखालिफ देश है, China की उससे नहीं बनती है, उसको हमने ब्रह्मोस की 3 बैटरीज सेल की हैं।
क्यों? हाँ। दे दुश्मन है। हम्म हम्म,
तो उनके 21 बंदे आए थे ब्रह्मोस मिसाइल को, सिस्टम को ऑपरेट करने की ट्रेनिंग लेने के लिए, और वो नागपुर में ट्रेनिंग हुई, ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुकी है, शायद वो जा भी चुके होंगे या जाने वाले होंगे।
<laughs> सभी दुश्मन है। हाँ।
तो कुल जमा जो है वो अब धीरे धीरे डिलीवरी शुरू हो जाएगी। ट्रेनिंग हमने फिलीपींस वालों को दे दी है, ब्रह्मोस मिसाइल से फिलीपींस भी लैस हो जाएगा, तो वहां पर एक और देश हमारे साथ है। और ये जितने भी देश मैंने गिनाए, ये चाहे इंडोनेशिया हो, मलेशिया हो, ये बाकी सारे देश हैं, वियतनाम हो, ये सब भी इंडिया से डिफेंस कॉपरेशन कुछ ने कर रखी है, कुछ कर रहे हैं, कुछ आगे और ज्यादा बढ़ाने वाले हैं।
डिफेंड कर सकता है।
और इसलिए मैं कहता हूं क्योंकि अगर आप पिछले कुछ टाइम से देखेंगे तो हमने बहुत बड़े-बड़े युद्धाभ्यास, जिन्हें वॉर एक्सरसाइजेस कहते हैं, वो हमने किए हैं।
उनका भी फायदा है इसमें।
और मैं आपको बताता हूं कि जैसे इंडोनेशिया के साथ हमने बहुत सारे युद्धाभ्यास किए, धीरे-धीरे ये चीजें और ज्यादा बढ़ रही हैं।
हाँ। अमेरिका के साथ भी किया है।
आपको याद होगा सिम्बेक्स जो है नेवल एक्सरसाइज हम सिंगापुर के साथ कर चुके हैं, अग्नि वॉरियर आर्मी एक्सरसाइज हम सिंगापुर के साथ कर चुके हैं, हैरीमाऊ शक्ति विथ मलेशिया कर चुके हैं, गरुड़ शक्ति हम इंडोनेशिया के साथ कर चुके हैं।
हम्म।
तो इस तरह की एक्सरसाइजेस बहुत चल रही हैं।
क्या इतने सारे।
और आ, इंडिया जो है इंडोनेशिया के साथ आ, हर साल नेवल पेट्रोल्स ऑर्गेनाइज करता है, कोऑर्डिनेट करता है। तो कुल जमा हम एक दूसरे के साथ लगातार काम कर रहे हैं, डिफेंस कॉपरेशन में काम कर रहे हैं।
हम्म।
और ये सब किस लिए हो रहा है,
China को काउंटर करने के
इसका मतलब क्या निकलता है? इसका मतलब यह निकलता है कि China के खिलाफ घेरेबंदी, लड़ाई की सूरत में यह घेरेबंदी बहुत ज्यादा काम आने वाली है।
लिए। हाँ बिल्कुल।
और इसीलिए आपको याद होगा कि जयशंकर साहब ने यह भी कहा कि पीस टाइम की सबसे बड़ी डिप्लॉयमेंट जो है वो हमें एलएसी पे हुई है, तो China को हम इग्नोर नहीं कर सकते। तो इसलिए जैसे एक कदम China बढ़ाता है तो दो कदम भी हम बढ़ा रहे हैं, ताकि China को यह एहसास हो कि भाई जैसा करोगे, कोई हिमाकत करोगे, आपको भी घेरा जा रहा है, आपको भी बड़ा नुकसान होगा।
अनाउंस नहीं करते हम। हम्म।
तो बेहतरी इसमें है कि जो स्टेटस को है अभी के नहीं, जो पहले वाला था, जो दोनों देशों के बीच एग्रीमेंट हुए थे, उस पर कायम रहा जाए और अकेले स्टेटस को को बदलने की कोशिश न की जाए, वरना परिणाम जो है वो ठीक नहीं होगा।
छुरा। हाँ। अक्साई चीन। ना।
तो इंडियन सबमरीन इंडोनेशिया, जकार्ता और सुंदा स्ट्रेट, इसको मैंने आपको एनालाइज करके बताया कि क्यों ये डिप्लॉयमेंट बहुत ज्यादा अहम है China को संदेश देने के लिए।
दौड़ा दौड़ा के मारेंगे।
तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी बातें समझ में आई होंगी, आप लोगों को जो ये जियोपॉलिटिक्स है ये भी समझ में आई होगी कि हम क्यों दूसरे देशों से संबंध बढ़ा रहे हैं, क्यों हम डिफेंस कॉपरेशन कर रहे हैं।
हम्म। आ गई है। हाँ।
ये सब भविष्य की तैयारियां हैं, क्योंकि युद्ध में कहा जाता है कि जितने दोस्त आपके होंगे उतना ही ज्यादा फायदा होगा। तो इस समय अगर आप देखेंगे ओवरऑल तो China के दोस्त पूरी दुनिया में कम है, अलग थलग पड़ रहा है, और इंडिया के दोस्त बढ़ रहे हैं।
ज़्यादा दुश्मन ज़्यादा है।
तो ये बहुत बड़ी घटना हम कहेंगे, बहुत बड़ा कदम इंडिया की तरफ से उठाया कहेंगे और बहुत बड़ा संदेश जो है वो चीन के लिए कहा जाएगा।
बिल्कुल। अचीवमेंट है।
तो जल्दी मिलता हूं एक और नए video के साथ।
बिल्कुल सही।
जो लोग पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं उनसे गुजारिश है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस तरह की लगातार मैं आपको खबरें देता रहूंगा।
सब्सक्राइब कर दिए, हमारे चैनल को भी कर दिए।
और जैसा कि मैंने वादा किया था कि खबरों की संख्या बढ़ा रहा हूं, videos की संख्या बढ़ा रहा हूं, आपको लगातार चीजें पता चलती रहें, आप up to date up to date रहें, ये मेरी कोशिश रहती है। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए video के साथ।
हम्म।
नमस्कार, जय हिंद।
नमस्ते।
यही videos हमें मिलती थी पाकिस्तान के ऊपर कि पाकिस्तान को कैसे इंडिया भी संभाल रहा है या उनके step by step वो कैसे चल रहा है। वो अब भाई इस हद तक चले गए हैं कि वो पाकिस्तान को बिल्कुल उन्होंने उठा के ऐसे डब्बी की तरह साइड पर भाई रख दिया है और अब उनका फोकस हो गया भाई China. अब वो सारा अपना ध्यान वो भाई China की तरफ दे रहे हैं और हर जहाँ मतलब उनको लगता है ना यहाँ से भाई घेरा डालना चाहिए, इस कंट्री के साथ रिलेशन अच्छे करने चाहिए इसके साथ, तो वो इंडिया भाई अपना कर रहा है और करके भी भाई दिखा रहा है हमारे सामने। ये सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है अभी भाई।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. क्या ज़बरदस्त न्यूज़ दी है आलोक सर ने, और ये ऐसी videos लाते रहते हैं तो उनको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो वो जो हमने सबमरीन डिप्लॉय की है, तो इतिहास में हमने पहली बार ऐसा कुछ कदम उठाया है, तो सरकार को और आर्मी को दोनों को इसका श्रेय जाना चाहिए, क्योंकि अगर सरकार ही ऑर्डर देती है तभी आर्मी करेगी। ये पाकिस्तान की आर्मी तो है नहीं कि वो अपने खुद से ही ऐसा कुछ कर लेंगे। और जो हमने ये कदम उठाए है वो ऑफ कोर्स हमारे डिप्लोमेटिक टाइज भी इन कंट्रीज़ के साथ अच्छे हैं, तभी तो हम ऐसा कुछ कर सकते हैं। और ये सिर्फ China को दिखाने के लिए नहीं कर रहे, अगर ज़रूरत पड़े तो उसका इस्तेमाल भी हम करेंगे। और जो सब डॉक्टर जयशंकर को ट्रोल कर रहे थे वो ऐसा तो social media पे चलता ही रहता है, उन लोगों को समझ में नहीं आता है या समझना नहीं चाहते कि, क्योंकि वो एक पार्टी से जुड़े हुए होते हैं तो उसी की लाइन लेकर वो बुराइयां करने लग जाते हैं। लेकिन जो डॉक्टर साहब ने कहा है वो प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो वो बात भी सही है कि आप आपसे इतनी बड़ी इकोनॉमी में वो ऊपर है और उनके जो डिफेंस के हथियार है वो भी शायद हमसे ज़्यादा है, टेक्नोलॉजिकली इतने शायद एडवांस ना हो, लेकिन फिर भी वो इकोनॉमी के लिहाज से तो हमसे बहुत ही बेहतर है। और हम ये पंगा लेके अपनी इकोनॉमी जब सही जा रही है तो उनसे पंगा क्यों ले और अपने आप को नीचे घसीटे, क्योंकि हमें तो China की ज़मीन तो चाहिए नहीं, हमें सिर्फ हमारी जो ज़मीन है उसको प्रोटेक्ट करना है और जो उन्होंने कब्जा रखी है वो वापस लेना है। तो डॉक्टर साहब की बात तो बिल्कुल सही थी कि वो हमसे इकोनॉमिकली बहुत ही ऊपर है, तो हमें इस तरीके से हम पंगा नहीं ले सकते। और जो हमने इंडोनेशिया के साथ जो अग्रीमेंट किया है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त हो सकता है और China ने सभी देशों से पंगा लिया हुआ है। कुछ ही ऐसे देश है पाकिस्तान जैसे जिससे उनके ठीक ठाक संबंध है, बाकी जो ये छोटे छोटे देश है उनको तो वो हमेशा धमकाता रहता है और कुछ ना कुछ ऐसी हरकतें करता रहता है। तो ये अच्छी बात है कि वो लोग भी हम हमारे साथ स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से जुड़ना चाहते हैं और China के काउंटर करने के लिए हमारी मदद कर रहे हैं और हम भी उनकी मदद कर रहे हैं। जैसे कि हमने फिलीपींस को भी ब्रह्मोस मिसाइल दी है, वो China उनको खतरा सिर्फ China से है तो उन्हीं को काउंटर करने के लिए उन्होंने खरीदा है। तो आपका क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर video पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।